अपने लेक गांधियन थौट वाइस वर्सा इंडिजिनिस आइडिलोजी में आदिवासी समाच शास्त्री जोसिफ मैरियनस कुझूर लिखते हैं उसके काम को दो पहलों के माध्यम से विशलेशत किया जाना चाहिए पहली बात गांधि का भारतिय आदिवासियों के साथ कोई प्रत्यक्ष सम्बंद नहीं था और उनकी लेखनाव में आदिवासी मुद्दों के बारे में कोई विशेश विचार नहीं है दूसरी बात ये है कि गांधी के दर्शन और आधिवासी दर्शन के बीच कोई वाद विवादिक संबंध भी दिखाई नहीं पड़ता है लेकिन गांधी के थौट और प्रिंसिपल में आधिवासीयों के साथ क्या मेल मेलाब है आईए इस वीडियो में जानते हैं 1940 के दौरान से ही गांधी के दर्शन को दलितों, पिछडों, महलाओं और विद्रोही संगर्शों के संदर्भ में समझने के प्रयास हुए है भारत में विद्वानों ने गांधी के संदर्भ में आदिवासियों के साथ उनके दर्शन का स्वतंत्र विशलेशन करने के लिए किसी आदिवासी नेता का पता तो नहीं लगाया गांधी को दक्षन अफ्रीका में जादिवात का अनुभव हुआ और वो जूलू और अन्या आफ्रीकी आदिवासी समुदायों की ओर से उनके उपन्यास के साथ उनके गुलामी और शोशन के विशे में बात करते रहे ये गांधी का पहला संगश था गांधी का मानना था कि धर्म की प्रधानता किसी भी चीज के उपर है और वो एक व्यक्ति का व्यक्तिकत मामला है हाला कि आदिवासी दृष्टि कोण ये मानता है कि परमकर्टा उनके बीच ही है ये वही है जिसने उन्हें जीवन के तरीके सिखाए है ऐसे परम करता उनके किस्तों में अधिकतर पाय जाते हैं जिन्हें जीवन के महतुपूर्ण सामाजिक अफसरों पर बार बार पढ़ा जाता है गांधी के ब्रह्मान के सिद्धान्त में एक बच्ची है जहां दिव्य पवित्रता प्रधान है और प्रकृती और उसके तंत्र सुनिष्चित है आदिवासियों के पास भी एक बच्ची है जो एक प्राकृतिक वास्तविक दुनिया और प्रभावशाली दुनिया के बीच व भाजन है गांधी द्वारा सद्गुण सत्याग्रह स्वदेशी और विश्व शान्ती के चार सिध्धान्त आदिवासियों द्वारा मोल रूप से स्थापित किये गए थे वास्तव में इनका पालन लगभग 5000 वर्षों से ही चल रहा है इतिहास में आदिवासी और दलित विज्ञान और बुद्धी कभी भी मान्यता नहीं प्राप्त कर पाती है मेंस्ट्रीम में लेकिन एतिहासिक रूप से आदिवासी जीवन के जो तीन मूल्य आवशकता हैं खाने की चीजे कपड़े और घर उसमें आत्मनिर भर रहे हैं वे अपना खुद का नमक भी बनाते खेर इस विडियो में बस इतना ही आपको कैसा लगा कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं बाकी देश दुनिया की खबरों के लिए भी आप देखते रहे हैं जन सत्ता शुक्रिया